प्रणाम, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम। दिल्ली के MCD इलेक्शन हुए 22 अप्रैल को। आज 26 अप्रैल है 2017। सुबह सुबह का टाइम है। Because of electronic voting machines अब हमें शाम तक का इंतजार नहीं करना पड़ता ट्रेंड्स के लिए, रिजल्ट्स के लिए। कागज नहीं लगता बैलेट पेपर का। एक्चुअली पता है क्या है, पेड़ भी नहीं कटते क्योंकि कागज पेड़ों से बनते हैं, और जब पेड़ नहीं कटते तो शहरों में ऑक्सीजन ज्यादा होती है। मेरा एक सवाल है आपसे, अब आप कौन हैं, दर्शक हैं या आप हैं, ये तो अब आप ही जाने। अगर इलेक्शन के पहले से आपको मिर्चें लग रही थी ईवीएम्स को लेकर, इलेक्ट्रॉनिक voting मशीन्स को लेकर, सबूत थे, पुख्ता सबूत थे, ये थे, वो थे, जो भी था आपके पास, if you had the courage of your convictions, अगर आपके पास आपके करेज की, आपके कन्विक्शन की करेज थी, तो इलेक्शन का बहिष्कार करते, कहते नहीं हमें पता है कि ये इलेक्शन में हेरफेर होने वाली है, हम इलेक्शन में पार्टिसिपेट ही नहीं करेंगे। जब इलेक्शन के रिजल्ट्स आ गए तो अपने मंत्रियों को आगे करके आप कहते हैं ये वोट एंटी आप नहीं है, एंटी प्रो फलाना नहीं है, ये तो evm का वेव है। छोटे बच्चों की तरह रोते क्यों यार? अगर लड़ना है तो जिगरे से लड़ो, इज्जत से लड़ो। एक इलेक्शन एक कॉन्टेस्ट होता है, एक प्रतियोगिता होती है, आपके और अलग-अलग पार्टियों के डिपस्टिक चेक होते हैं कि जनता क्या सोचती है, आपने पीछे क्या काम किया है, आपने कितने इश्तेहार लगाए हैं उसके, और दूसरों ने क्या काम किया है। कोई कचरे को रोता है, कोई चिक-, चिकनगुनिया और डेंगू को रोता है, कोई सड़कों को रोता है, कोई कहता है कि मुझे रोने धोने की जरूरत नहीं है, बस मुझे शांति से जीने दो बस। My, uh, basis the trends that are coming for these election results, मुझे ये लगता है कि 10 साल के बाद, 10 साल bjp MCD में थी, थर्ड टाइम वापस आने की संभावना है। अभी रिजल्ट्स डिक्लेयर नहीं हुए हैं, लेकिन जिस किस्म के ट्रेंड्स मैंने अभी तक देखे हैं, लगता है कि भाजपा म्युनिसिपल कॉरपोरेशन दिल्ली के तीन जो भाग हैं उन सब में वापस आएगी। Compliments to the bjp. जब हम एक डेमोक्रेसी में रहते हैं और इलेक्शन प्रोसेस में पार्टिसिपेट करते हैं तो हमें वो जनता की वोट, यहां जो लगती है ना काला निशान, उसकी इज्जत करनी आनी चाहिए। bjp ने फलाने स्टेट में क्या किया, ढिमकानी स्टेट में क्या किया, दो साल पहले क्या किया, उन्नीस सौ इतने में क्या किया, फलाने में क्या किया, कोई मायने नहीं रखता, क्योंकि गद्दी में वो आदमी बैठता है जिसको जनता उतने पीरियड के लिए चुन के भेजती है। अब दिल्ली के आपके चीफ मिनिस्टर को भी चुन के भेजा पांच साल के लिए, बड़ी थंपिंग मेजॉरिटी के साथ भेजा। पर जब आप कहते हैं ना, जब पैर चादर से ज्यादा फैलने शुरू हो जाते हैं ना, तो पैर चादर के बाहर चले जाते हैं। जब पैर चादर के बाहर चले जाते हैं ना, तो ठंड लगनी शुरू हो जाती है पैरों में। और जब पैरों में ठंड चढ़ती है ना बेस में, तो वो ठंड जो है ना बुखार बन के सिर में चढ़ जाती है। अब अगर आपको दो साल तीन साल और जितने भी बचे हैं तो कंसोलिडेट करना चाहिए दिल्ली को। दिल्ली में ही आए आप, दिल्ली के ही MCD इलेक्शन में दो ढाई साल बाद आपकी पोपट हो गई। अब आप कौन है, व्यूअर तो नहीं है, आप अच्छी तरह समझते हैं मैं आपका जिक्र क्यों बार बार आप आप कह के कह रहा हूं। ये मेरा इलेक्शन का एनालिसिस है और मैं कांग्रेचुलेट करना चाहता हूं congress को कि इतना पिटने के बाद भी वो फिर से इलेक्शन में आके कम से कम खड़े तो होते हैं, डेमोक्रेटिक प्रोसेस में पार्टिसिपेट तो करते हैं। ये तो नहीं चिल्लाते ये गलत हो गया वो गलत हो गया, evm ये है वो है वो है वो है। अरे नहीं करो ना इलेक्शन में पार्टिसिपेट, फिर अगर इतना डर लगता है तुम्हें evm से, बॉयकॉट कर दो ना, बहिष्कार कर दो ना इलेक्शन का। अब मेरे मूड स्विंग्स तो ऐसे ही होते हैं। अगर आपको ये इस तर्क से, इस विचार से आप सहमत हैं इस वीडियो के कि rona dhona छोड़ो, छाती पे लेनी शुरू करो अपनी डिफीट, तब तुम्हारी इज्जत बढ़ेगी ज्यादा पब्लिक में। अरे मोदी वेव है, अरे evm वेव है, अरे मैं ये बहाना बनाऊंगा, अरे मैं वो बहाना बनाऊंगा, मम्मी। अरे यार इलेक्शन है, बड़े बड़े लोग हो, इज्जतदार लोग हो, अरे लड़ना सीखो भाई। उतार चढ़ाव तो जिंदगी में आपके आते ही रहेंगे, मेरे भी आते रहेंगे, आते हैं।
तो कॉन्टेस्ट जो है ना, वो कॉन्टेस्ट की तरह खेलना चाहिए। अब देखो, अब कितनी सारी ये पिंग पोंग होती है हमारे और भक्तों में, लेकिन भक्त भी हंसते होंगे कि यार हाजिर जवाब है, बंदा कुछ भी कह लो, कोई दुश्मन थोड़ी है मेरे भक्त। है भाई, आप कोई मेरे दुश्मन हो भक्त? नहीं हो ना। चाहे तुम मुझे एंटी नेशनल बोल दो, कोई मुझे बोल देता है गो टू पाकिस्तान, कोई कहता है गो टू बांग्लादेश, तो मैं कहता हूं यार चलो फ्री में इधर उधर घूमने का मौका मिल रहा है, ठीक है। प्यार जो होता है ना वो बढ़ाते ही जाना चाहिए। इस वीडियो से सहमत हैं तो प्लीज वही टिंग टिंग बेशरम वाला शेयर जरूर करना, ताकि आपको ये मैसेज पहुंचे कि कॉन्टेस्ट अगर लड़ना है तो इज्जत से, फौलाद से लड़ा करते हैं और बहाने नहीं बनाया करते इलेक्शन रिजल्ट्स के बाद। सॉरी मम्मी मैं क्लास में फर्स्ट नहीं आया, मम्मी मेरी ना लाइट चली गई थी रात को एग्जाम के एक दिन पहले, मम्मी मेरे ना, अ, स्कूल जाते वक्त ना मम्मी मेरा ना पैर स्लिप हो गया था, मम्मी मेरी ना पैर में मोच आ गई थी, मम्मी मेरा ना एग्जाम अच्छा नहीं हुआ क्योंकि मम्मी मेरे ना पेट में दर्द हो गई थी। अरे छोड़ो यार। <laughs> जय हिंद। This is a very happy Robinhood today, celebrating the process of democracy in the lovely country that we stay in, called India, Bharat. Jai Hind.